बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ imli ki methi chutney की recipe शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने एक cup imli का पल्प लिया है, इसको मैंने पैन में डाल दिया। imli को मैंने भिगो के और उसको फिर गुठलियाँ निकाल के ब्लेंड कर लिया था। अब इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा पिसा हुआ और वन एट टी स्पून इसमें नमक का और one four teaspoon red chilli powder का शामिल किया है। अब इसको पकने के लिए मैंने रख दिया है। जैसे ही इसमें बॉयल आना शुरू हुआ, इसमें वन फिफ्टी ग्राम मैंने गुड़ का शामिल कर दिया है, जिसको मैंने कूट लिया था अच्छे से। मिनटों में तैयार होने वाली chutni है, जिसे हम बनाकर बहुत दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम इसको पकाएंगे। इतना हम इसको पकाएंगे कि इसका ये गुड़ मेल्ट हो जाए और chutni थोड़ी सी थिक हो जाए। ये देखें, ऐसा ऐसा इसका गुड़ भी मेल्ट होना शुरू हो गया और chutni भी हमारी काफ़ी हद तक थिक हो गई। तकरीबन दस दस से पंद्रह मिनट लगे हैं हमें इसको पकाने में और हमारी chutni जो है वो बहुत अच्छी सी तैयार भी हो गई है। इस chutni को हम फ्रीज़र में रख सकते हैं बहुत दिनों के लिए, ये जमती नहीं है। जब भी हमें ज़रूरत होगी हम निकाल के स्ट्रेट अवे इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखें, chutni हमारी तैयार हो रही है तकरीबन। इसके अंदर जो गुड़ था वो भी मेल्ट हो गया तकरीबन। बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा हो के ये थोड़ी सी खुद भी गाढ़ी हो जाएगी। बस ऐसे ही हम इसको इतनी गाढ़ी रखेंगे और फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। किसी बाउल में निकाल लेंगे chutni को ताकि ठंडी हो जाए। जब chutni ठंडी हो जाएगी तो किसी जार में डाल के हम इसको फ्रीज़ कर लेंगे और पकौड़ों के साथ, दही बड़ों के साथ, बहुत सी चीज़ों के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। I hope कि recipe आपको अच्छी लगी होगी। recipe अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.